अब दिल्ली से 13,000 किलो मीटर की दूरी पर ABP News की investigative editor शीरा रावल और हमारे video journalist संजीव कापडी आपके लिए लेकर आए हैं ये exclusive interview PNB घुटाले के आरोपी मेहुल चोकसी को हमने ढून निकाला है जो CBI के सवालों से बचने के लिए विदेश फाग गया था लेकिन आज यही मेहुल चोकसी ABP News के सभी सवालों का सीधा जवाब देगा आज ABP News के सवालों का सामना करेगा मेहुल चोकसी जिसने देश की जाच इजिंसियों को रुला दिया आप देखेंगे आज कैसे हमारी investigative editor शीला रावल के सामने कामरे के सामने फूट फूट कर रोए मेहुल चोकसी चोकसी का वर्ल्ड exclusive interview ABP News आपको दिखाने जा रहा है लेकिन उससे पहले मेहुल चोकसी में इतनी दिल्चस्पी क्यों क्यों भारत की 14 जांच इजिंसियां मेहुल चोकसी के पीछे लगी हुई है मेहुल चोकसी के बारे में आपको और जानकारी दे रही है मे क्यों की ओर से भी जांच एजिंसियों को लेकर अपनी नाराज़गी जताई गई थी वो मेहुल चोकसी जिसको 14 जांच एजिंसिया इस वक धूंड रही है वो मेहुल चोकसी अपसे कुछी देर के बाद अपने एक एक राज ABP News पर खोलने जा रहा है और साथी आप ये भी देखेंगे कैसे फूट फूट कर हमारे कैमरे के सामने वोरोने रगा वर्ल्ड एक्स्क्रूसिव इंटर्व्यू शीला रावल के साथ बस कुछी देर में आपके सामने होगा आपको बता दें यहाँ पर देखें ये जो आंकड़ा है इसको गिनना अपने आप में एक नजर करोड का घोटाला करके देश से साथ समंदर पार भाग गया है मेहुल चोकसी और उसके साथ निरव मोदी आपको बता दें यह उसका भांजा है मामा भांजे ने ये बड़ा घोटाला एक साथ मिलकर किया है 14,000 करोड का ये घोटाला गीता अंजली गीता और अंजली दो बह लेगा मेहल चोकसी वो भी आपके सामने रखेंगे और यहाँ पर देखेंगे बहुत सारी जूल्री आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ब्रांडेट जूल्री का यह कारोबारी किस तरह से अब भगोड़ा घोशित हो चुका है और यह अपने कई सवालों के जवाब आज ABP News के क्यामरे के सामने देने जा रहा है चले जल्दी से अब मैं मेहल चोकसी के बारे में आखर देश भर में सियासत क्यों गर्म है जल्दी जल्दी आपको बता देती हूँ बहुत बड़ा खुलासा खुद आप अपने आखों से देखने वाले हैं लेकिन आखर मेहल चोकस की निरम मोदी का रिष्टे में मामा है इसको लेकर भेशने क्या कहा है आपको बताने वाले हैं बस कुछी देर में चोकसी की कमपनी गीता अंजली का कारोबार कई देशों में फैला हुआ है गीता अंजली गीता और अंजली उसकी दो बहने जिसकी नाम पर गीता अंजली क कंपनी की शुरुवात हुई थी मिहुल चोकसी इससे जुड़ा हुआ और अब मिहुल चोकसी कुछी देर में आपके सामने होगा अपने राज खोलते हुए दो हजार एक से दो हजार पांच के बीच चोकसी ने नक्षत्र अस्मी डी डमास संगनी ब्रांड की शुरुवात की थी चोकसी का गितांजरी समू का कारोबार 130 अरब रुपए तक पहुँच चुका तो ये इसके बारे में वो बड़ी चांकारी जो आपके लिए जाननी बहुत जरूरी थी लेकिन अब जिसका इंतजार है सिर्देश को बलकी विदेश में बैठे लोगों को भी वर्ड एक्स्क्लूसिव इंटर्व्यू देखने के लिए सीधे रुक कर लेते हैं नेहा का नेहा तो पहली बार इस इंटर्व्यू के माद्धिम से मेहुल चोकसी को आप देखेंगे वो मुंबे के हीरा बजार के किंग कहलाते थे बॉलिवूट के सितारे राजनेता और विदेशी सलिब्रिटी उनके इर्दगर्द रहती थी लेकिन अब भारत की एक दरजन से जादा जाच एजनसी उनके पीछे लगी है उन पे आरोप है पंजाब नेशनल बैंक के साथ अजार करोड से भी जादा डुबाने का फरजी एलो यू के जरिये हमारे साथ है मेहुल चोक्त आपका क्या कहना है उस पे यह सब जो हो रहा है लास दो महिने से पुरा फोकस मेरे पे स्थिफ हो गया है only for the reason that I am in a smaller country and probably softer target compared to others in a bigger country it's a whatever you've been seeing is a big political conspiracy I would say there's a too much pressure on the government to bring someone and there is a so this I'm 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 I become a soft target for them if I tell you about this the poor fraud key job at hey a fraudos can there is no there was no fraud or no scam did by my company at all it was rather a fraudulent complaint there were complacency in the bank for a reporting system में bank के reporting system में बहुत कॉंपली संसे थी अभी तो report बहरा आ गया है CPI का कि you know probably बहुत बड़ी संख्या में लोगो उसमें जवाबदार गिना जा सकते थे सायथ और जो भी मैंने पड़ा है कि पांट साथ साथ में सायथ बहुत बड़ी संख्या में बैंक के कर्मचारियों और उसमें इंवल्फ हो जाते तो बैंक ने ये पूरा अपने आप पे लेने की जिगा पे उन्होंने हमें स्केपकोड बना दिया सबसे पहले इन लोगो ने तो एक कंपलेंट किया ओन थे 29th of January वेर वह कम मैं ने वस इंवल्फ आप शॉक्त अप्राइड आप कहां थे तब मैं, I was in USA at that time, I was going through a medical treatment there और जब ये इंपलेंट आए तभी उन्होंने सब रेट्स चालू कर दी something very unprecedented is what has happened के तीसरे दिन को तो उन्होंने सब रेट्स चालू कर दी without investigating anything मैं अंदर पार्टन हूं या नहीं वो भी उनको मालूम नहीं है और जब ही मैंने बैंक का ओफिसर को फोन किया कि मेरा नाम क्यों दिया गया तो ये जब नीरव मोदी पे सारी कारवाई शुरू हुई जी उसके साथ हापका नाम आया वो कंपनियों में मैं पार्टनर हूं ऐसे करके उन्होंने मेरे एक कंप्लेंट डाली ये हुआ था 29 जन्यूरी मैं पार्टनर थे आई वस पार्टनर इन वन फे कंपनी इन नाइंट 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 एट और मैं दो अजार में रिटायर हो गया मैंने फोन उठा के बैंक ऑफिसर से बात किया तो उन्होंने बोला कि हमारा के वाईसी 1993 का ये 1995 का बोल रहा है कि जिसमें आप पार्टनर थे तो ये वी पूट यूर ने में नाइंट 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 से दो हजार तक और दो हजार के बाद में 2000 के बाद हमारा कोई बिसन्स रिजना, I went out of the company and I have no business relationship with that company at all तो वो पेपर पे नहीं था? पेपर पे था, absolutely, I'm surprised but this is complacency when I talk about the bank you can understand that what kind of complacency complacency the bank must have gone into उसके सिवाः उन्होंने रेच चालू कर दी और मियूल भाई, 18 साल, 2000 से दो हजार अठरा अठरा साल तक अगर आप उस कंपनी में पार्टनर नहीं थे तो आप बैंक के कागज पे फिर भी पार्टनर थे? यह उन्होंने मुझे फोन किया तो मुझे बताया गया तो इस वाँ नहीं पार्टनर थे पार्टनर थे पार्टनर थे तब तक हमारे महां बहुत सारी रेट पड़ गई थी, पैनिक चालू हो गया था और उसके बाद उन्होंने सब इतनी हेवी रेट लगाई, मेंस इंकम टैस, ED and CBI together. They stopped all of our accounts. PNB reported there was a fraud, that I was involved in a fraud, and they pull back all my facilities. मेरी सब जोक तीन कंपनिया जो बोली जाती है, वो तीनों कंपनी की PNB में accounts थे जासे गितानली, जीली, जीली, जीली और नक्षतरा, और PNB was one of my major financiers. तो उन्होंने पूरी फैसिलिटी पुल बैक की. तो मैंने फोन उठा के PNB के ऑफिसर को मैंने कागच लिखा की, भई, let us resolve the matter, let us understand, because ये फॉल्स कंप्लें था और अचानक ऐसे फैसिलिटी पाफस मांग लेना, it is not possible. Once again, I am telling you that they virtually stopped my company. उन्होंने हमारे सब बैंक अकांट बंद होगे, हमारी सब इन्वेंटरी, 13, 14, 15 के बीच में बहुत सारी इन्वेंटरी लेली, आद्मियों में पैनिक घूम गया. 13, 14, February के बाद कर रहे हैं, 13, 14, February. हमारा सर्वर बंद किया गया, and the company came to a stall. It was shock. I was under medical surgery, I was having my cardiac procedure going on. मैं यहां से गया था, only for my medical treatment. I was traveling with four ladies. In the first week, when I arrived in New York, मुझे कुछ स्वास की तकलीफ है तो मुझे बहुत सारे check-up होने लगे थे. तो बिच में check-up के बिच में कुछ time मिला, तो मैं यहां, Intigua में आया था, और मैंने ओथ लेली. यह मेरा Intigua का पासपोर्ट जो मैंने अपलाई किया था, वो एक साल पहले किया था, in last February or March. और basically, I wanted to expand my business of Samuels in Antigua, in the Caribbean countries. And that was the simple reason that I had got an Antiguan passport. और मेरे पासपोर्ट की बहुत बड़ी थपिया चलती थी वीजास लेने के लिए, और attractive thing था कि इसे traveling बहुत ज़्यादा हो सकता था, Intiguan passport. So that was the only reason कि मुझे आंटिगवा का पासपोर्ट लखी लिया था, तभी, जो मुझे आज फाइदा कारण हो रहा है. आपने बताया कि शायद आपकी वीजा यूएस की खतम हो गई थी फिर, जब आप नागरिक बन गया एंटिगोगा के तो एंटिगोगा आ गए. See, देखिए, जो भी कुछ हुआ है, बहुत अनलोफुल और completely against the human right हुआ है. It's an unprecedented case. क्या हो गया कि इन लोगों ने रेट जो गण चला दी, वो वापस ले नहीं सकते हैं. तो उन्होंने बाद में सब सीजर और सब करने के बाद, मेरी पूरी कंपनी बंद कर देने के बाद, उन्होंने बाद में मुझे दूसरी F.I.R. सर्फ कर दी. क्योंकि जो गण एक दफा चुट गई, इतना बड़ा माहौल बना गया है. तो अभी वो वापस कैसे लेज़ में तो खाली मेरी कंपनी के बारे में बात करूँगा. तो उन्होंने एक दूसरी F.I.R. डाला मेरे उपर. और बाद में तो बस बेजिकली नाओ. मेरे फैमिली को ये सब प्रणाओ के साथ दिखे थे, आप हिरा बजार को एक्सपांड करने की बात हो रही थी, और वैसे में अगर अचानक ऐसा एक्शन हुआ, तो आपको क्या लगता है आपकी गल्ती कहां हुई? मेरी गल्ती खाली एकी थी थे, कि मैं एक महिना, I was not operative, I was in the hospital and then on a bed rest for whatever, for my surgery and after surgery. और मेरे फैमिली को ये सब से मुझे दूर रखना था. और तभी भी बहुत लेट हो गया था, क्योंकि मैं पंदरा फैबरुरारी को मेरे ओपर cardiac surgery, cardiac procedure वे, तो already it was too late. By then the company had already finished at that time. And ये कुछ, you know, government tried to save the bank at the cost of one of the leading company of India. आपको, आप जो बोल रहे है कि कि तानली वस वन अव लिड़ारी, क्यों अब तक कोई जात की complaint by ED or any other departments were not there for so many years. These companies, literally 50 साल जो पुरानी कंपनी है, 1964 का इसाइप्शन वा था. इतने साथ तो कहां साइट से देट सो आवोड समजी जी को है. तो क्यों गवर्मेंट ने, अभी तक कोई जात की इंक्वाईरी नहीं की और सडनली ये सब, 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 सब आगे, ये किया, वो किया, तो ये फ्रॉट्स्टर भाग रहे हैं. तो बेजिकली आव बिकम असाफ टार्गेट इन दे होल प्रोसेस. पर जो मेरी मुझे आपकी बात से समझ में आया, मैं बाई की ये, कि जब नीरव मोदी की कुछ कंपनियों पे PNB ने कारवाई करी. और उस एक कंपनी में आपका नाम होने की वज़े से ये सारी कारवाई आप पे होने लगी. पर कहीं न कहीं ये तो है ना कि आप नीरव मोदी, आप नहीं तो नीरव मोदी तो इस सारी चीज में जिम्धार है? या कहीं उन से गलती हो गई है? तो उन्होंने RBI में फाइल नहीं किया था. वो हिसाब से मेरे पास इंक्वाईरी आई थी और हमारी कंपनी को कॉशन लीस पे जो पेमेंट आती है, पेमेंट जाती है, आप समझे के बैंक के अंदर कम से कम एक साल के अंदर 25 से 30 आउडिट होते हैं. इतना साल से मैं काम करा हूँ, मेरे पेमेंट जाती है, पेमेंट आती है, यह होता है, तो कोई भी चीज़ डिटेक्ट नहीं होती है अभी तक. आप, I'm surprised, there are so many people working reporting system में इतनी बड़ी. पर आरोप यह भी है, महुल भाई, दोनों ने आप पे अभी चार्शित लगा दी है, और जिसमें 400 BC, फ्रॉड और मनी लॉंडरिंग जैसे संगीन आरोप है. पचास साल से कोई कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही हो, और अचानक एक साल के अंदर यह सब, अभी तो यह पोलिटिकल प्रेशर है, यह पेचा कर रहे हैं, मैं कोई जवाब देने के डिए, मेरा सर्वर आज दो फंदरा फेबुरवारी से बंद है, तो मेरे कोई भी आदमी क्या रिपोर्ट कर सकेगा, कोई भी चीज रिपोर्ट करने के लायक नहीं है, कोई भी आदमी कहां भी, वहाँ पे रिपोर्ट करने के लायक है नहीं है, कोई भी material के criminal case बनाने के लायक नहीं है So basically it is all whatever is happening, it's nothing else but very unjustful and honestly speaking it's completely against the human right आपके रेड्स में आपकी ज्वेल्री और बहुत कुछ पाया गया, आपके बहुत सार फ्रंचाइस पी रेड हुई और अभी money laundering के कानून के तहट आपकी कुछ property या भी seize हो गई है शायद ये लोगों ने 7-8,000 करोड का मेरा इज्वेलरी और properties और सब seize कर चुके है वो सब तो seize, पहले case में मेरे उपर FIRE आई, उसके पहले जो case में मैं अभी involved नहीं हूँ तो अभी CVI और EDK report बोल रही है और कम से कम 3-4,000 करोड रुपिया का माल जो बाहर था, customers के साथ में ये वो हमें कुछ नहीं मालूम है क्योंकि companies completely stopped, एक भी आदमी मेरा company में आज reporting में नहीं है It is very sad, it is very sad कितने लोग आपकी company में काम करते थी? Company के अंदर कम से कम 6,000 लोगों को internationally, they were employed directly or indirectly और जब ये रेड हुई, all the factories, everything was functional normally, कुछ भी problem नहीं था और एक दिन के अंदर ऐसा कभी हिंदुस्तान में हुआ ही नहीं है कि एक दिन में कोई company को without investigation बंद किया जावे just because there was too much of pressure on the government मेहुल भाई, ऐसा तो है कि कहीं न कहीं आग होती है तभी दुआ दिखता है आपने कहा कि आप कभी defalter नहीं थे ये घटना से पहले और हीरा बजार में बैंक से credit लेकर धन्दा करनी की जो परंपरा है वो हर व्यपारी इस्त्माल करता है तो आपके case में और नीरव मोदी के case में कहीं न कहीं आईसा जरूर कुछ हुआ है ताकि अगर आप कह रहे हो कि आप victim हो और आपके साथ गलत हुआ है तो वो गलत कहा हुआ है आपके साथ शायद 1990-1995 से जुड़ी थी आज तक मेरे ये बैंक से के साथ कभी problem हुई नहीं है So whatever there were complications in the reporting system of the bank to the reserve bank उनके mismatch के हिसाब से जो मैं समझा हूँ कि हमारे उपर attack किया गया है नहीं तो ये bank पूरी fault में थी और वो fault को बचाने के लिए वो लोगों को शायद तकलिफ है नहीं हुए वो इसाब से उन्होंने सुझा कि ये state की एक bank है और ये state की एक बहुत अच्छी company है country की तो हमको sacrifice का दिया गया है basically and it just went things happen too fast to pull back आपको नहीं लगता है कि आप भारत में रहकर अपना डिफरेंड कर सकते अपना पचाओ कर सकते थे आपको विडिश में जाने की जाओ जाओ See you know Shilabhan that I am very honestly speaking जो भी मेरी medical procedure हुई और उसके बाद जो भी मेरी condition है or there are many other reasons कि आज मेरी family अभी मैं मैं इंडिया जाओ तो क्या होएगा क्या नहीं होएगा we are all in a trauma at the moment to be very honest और कुछ भी आप मुझे कोई भी सवाल पूचे I have never denied nothing at all कुछ भी सवाल पूचे में एक एक सीच का जवाब देने के लिए रेडियो नहीं बाए आपने कहा कि आपको चुनाव आ रहा है इसलिए आपको soft target बनाया और छोटे से देश में आप है तो छोटे से देश से आपको extradite किया जा सकता है वैसे संभाव ना है ऐसा क्यों करेगा आपके साथ कोई basically शायद जो मैं समझाओं कि ये चुनाव में जो बैंक के डिफॉल्टर है उन में से किसी एक को नहीं लाया जाएगा तो शायद चुनाव इदर से इदर हो सकता है देखें I have a highest respect for my prime minister और the government too शायद ये बहुत लाखों करोडों लोगों की अच्छाई के लिए हो कि वो एक को कहां Bombay में लावे but first of all India में लावे first of all let me just tell you please ask everybody to go back to the was I a defaulter? I was never a defaulter ये defaulter आपने मेरी कंपनी बंद होने से क्या default नहीं होगा तो क्या होगा अगर आप मेरा माल जबत कर लेंगे अगर मेरा तो default नहीं होगा तो क्या होगा first of all ये लोगों ने रिपोर्ट किया कि default हुआ है, default हुआ ही नहीं था तब तक so basically there are a lot of wrong complaint which was made the entire complaint was rather a wrong complaint और अभी एक तफ़ा गन चुट गई है चुट गई है, machinery ये दिशा में जा चुकी है it cannot be reversed एक और बात है कि आप जब मेर से बात कर रहे थे कल तो आपने मुझे बताया कि अब मुंबई में आपको डिफेंड करने वाला कोई नहीं है और जब भी अगर आप किसी व्यपारी को फोन करते हैं या किसी को फोन करते तो उनको डर लगता है तो कोई फेमिली से फेमिली गिन के फेमिली क्या किसी को भी में इंडिया में फोन करो तो सब को वहां पर डर लगता है याद से नहीं शायद 15 फेबरुआरी से कोई भी लोग मेरे से बात ही नहीं कर रहा है कोई एंपलोई नही बात कर रहा है, कोई फेपारी नही बात कर रहा है, कोई शगा वाला जो अपन, friends, family, nobody is speaking to me, because everybody is scared like anything. और कहां कहां भी, जहां जहां भी, कोई भी आदमी, जहां भी, मेरे साथ कुछ भी सबंद रखना चाहेगा, तो उसके भाहा रेग चली जाती है. ऐसे हुआ है? वेल, I will say that this is what the terror is all about. अगर ये आपके जीच जाते हैं भारत सरकार के खिलाफ, Antigua में, क्यूंकि अभी आप Antigua के नागरिक है, आपको पता है कि आप भारत कभी वापस नही आपाएंगे? See, I trust God, I trust democracy, I trust that at the end of the day, मुझे न्याएं मिलेगा और अच्छी तरह से न्याएं मिलेगा. और हमने, मैंने सपने भी ऐसा कोई खराब काम किया नहीं है, कि मुझे ये सजा जो मिली है, वो गरेक्ट है. तो मुझे विश्वास है कि जैसे खराब दिना है, अच्छी दिन भी आएंगे. एक आखरी सवाल आप से, कि आपने मुझे कहा कि आप मुंबई में मुझे मिलती, तो मेरे पास समय नहीं था. पर कल मैंने जब आप से पूछा कि आप मुझे कब मिलेंगे, तो आपने मुझे कहा कि मेरे पास समय ही समय है. ये जो जीवन में आपका परिवर्तन आया, उसको आप कैसे कोग कर रहे हैं? आप एंटी गुवा में अप क्या कर रहे हैं? एक गूत्रू मेडिकल ट्रीटमेंट, थोड़ा समय लोईस के साथ पिताता हूं, और बाकी तो, ऐसे ही ये बहुत प्यारा देश है, बहुत प्यारे लोग है, तो समय निकालने की कोशिस कर रहा हूं, और दीरे दीरे करके, कुछ ना कुछ काम करूंगा, एसी क्वाईश है इसी देश से? Well, I want to be free bird, there is no question about it, so किसी को भी कहां भी, कहां भी ट्राविल करना, कोई भी चीच करना, वो तो, किसी की भी human right है, so I'm sure that it will remain with me. कुछ बोलना चाहेंगे अभी अब या? Sorry, मेरा, एमोशनल लिकाल देना, जो भी है। Mule भाई, please, सबसे जादा दुख आपको किस बात का हो रहा है, अब मुंबई को मिस करता है? Sorry, I'm quite strong, but... Mayul भाई, आपका मन हलका हो जाए। Mayul भाई, आप भारत को मुंबई को मिस करते हैं? कौन नहीं करेगा? मैंने मेरी सारी जिन्गी यहां निकाली हैं मेरी एक क्वाईश है कि मेरे एंपलोईस के साथ बहुत अंजिस्ट हुआ है। 6000 एंपलोईस को शायद उनकी जो भी ग्रेट्चुईटी और जो नहीं मिली है। पैसे मेरे खाते में पड़े हैं। इतना यह काम कर दे मैं मेरे लिए नहीं मंग रहा हूं। मेरे एंपलोईस के लिए मंग रहा हूं। और पर्टिकुलरली मैंने कुछ पांच साल से महनत करके 500-600 चलेंज डिसेबिलीटी के साथ लोगों को मैंने बर्ती किया था और एक सपना था कि यह लोगों को टन ओवर करके दूसरी फैक्ट्री में मैं प्लेस कता जाओंगा। उन लोगों की पीछे ख्याल रखें। उनको सूरत में या कहां पर बुला के उनको काम दिया जाओंगा। और इन लोगों की ग्रच्विटी को अड्रेस करना चाहिए गवर्मेंट को। इसके लिए चानेंज लोग जो आपने ट्रेंड किया हैं। यह मैं इतनी प्रातना करूंगा। यह मैं इतनी प्रातना करूंगा। वो सुखी रहे एं। इन इतनी प्रातना करूंगा। जब आपकी कंपनी पे जिली पे और गितान जिली और नक्षितरा पे रेट पड़ी थी तो बहुत सारे फ्रेंचाइसी पे ही रेट पड़ी थी। यह शीला मैं यह एक ग्रूप ऑफ 7-8 निक्टोरियस फ्रेंचाइसी है। जून के पास मेरा बहुत सारा माल पड़ा हुआ है। यह बहुत सालों से चल रहा है कि इन लोगों के उपर मैंने माल कलेक्ट करने के लिए शायद यह लोगों के पास 200-200 क्रोन का माल पड़ा हुआ है। इनके ओपर मैंने कंप्लेंट डाले थी क्योंकि गुद्स वरान मैमो तो इन लोगों ने यह पूरा इखटा होके यह पूरा सरकस चालू किया है कि उन लोगों से मेरे से कुछ लेना है। तो इन लोगों के साथ मेरा एक पास्ट संतोश्री वास्ताव करके कोई सरी मेरे एक पास्ट अंपलोई जो था वो लोगों के साथ मिलके इसब भरकते कर रहे हैं। यह पी केस यह को ने बहुत सारे केस कीये। एक भी केस कभी यह सुक्सेस्फुल नहीं हुए है। अभी मैं नहीं हूँ, तब ही लोग कहां कुछ भी काम करवा जावे, तो इस नोट इस नोट इन मैं कान्ट्रोल. पर अभी मैंने सुना है कि केस आप पे पहले भी थोड़े बहुत थे. वो तो इकना बड़ा, अगर मेरे चार अजार दुकानों में मेरा माल जाता हुएगा, फ्रेंचाइजी सूम, एवरिटिंग, तो कुछ ना कुछ तो लिगल केस तो यहां-वहां मेरा बहुत बनेगा, उनका बहुत बनेगा, वो तो चालू, चालू, लाइफ का वो है. अज तक मैं कभी भी क्रिमिनल चार्ज के लिए पोलीस चोकी में नहीं गया हुए. कभी भी कॉर्ट में मेरे सामने, कभी भी कोई भी केस नहीं हुआ है. और यह होने का कोई चांस ही नहीं है, मेरी कंपनी वास अ लिडर कंपनी. एबी पी नियूस से बात करने के लिए बहुत बहुत अन्यवाद आपका. तो इस साल का सबसे बड़ा इंटर्वियो आपने देखा. 14,000 करोड का घुटाले बाज मेहुल चोकसी पहली बाद टीवी पर बोला और बोला एबी पी नियूस के माध्यम से शीला रावल के हर सव मेहुल चोकसी ने आदे घंटे तक मेहुल चोकसी ने एबी पी नियूस के सवालों का जवाब दिया. चोकसी ने क्या-क्या खुलासे किये, क्या-क्या राजों से परदा हटाया. बड़ी बातों के लिए सीधे चलते हैं. चित्रा के पास. मेरी कमपनी ने कोई फ्रॉड नहीं किया है. यानि कि फ्रॉड के जो आरोप लग रहे हैं, उससे सीधे तोर पर उन्होंने इंकार किया कहा, बैंक ने मुझे बली का बक्रा बनाया है. यानि कि कही न कही पूरा ठीकरा बैंक के ओपर फोड़ते हुए. मेरे खिलाब जब श पर्टन रहा हूँ, हाला कि नीरव मोदी को लेकर जादा कुछ बोलने के लिए तयार नहीं हुए मेहुल चोकसी. दो हजार की बात नीरव की कमपनी से मेरा कोई मतलब नहीं रहा. शिला रावल ने इसके आगे जब सवाल कुछा तो नीरव मोदी को लेकर जादा कुछ बोल पासपोर्ट के लिए आवेदन बिजनस को और जादा बढ़ाने के लिए मैंने किया था मैं राजनीती का शिकार हो गया हूँ मेहुल चोकसी ने ये बड़ी बाते कहीं यानि कहीं न कहीं राजनीती को भी अपने पीशे ये बताते हुए कि दरसल मैं इसका शिकार हुआ हूँ मेरी कोई गलती नहीं है एंटिगा से भी निकाला जा सकता हूँ इस बात का डर्ज जाहिर करते हूँ मेहुल चोकसी भांजे निरमोदी के रिष्टे पर मामा मेहुल चोकसी ने चुप्पी साधे रखी जादा कुछ बोलने के लिए तयार नहीं हुए शाध साथ से आठ जार करोड की संपत्ती जब्थ हुई है इस बारे में मेहुल चोकसी के ओर से जानकारी भी दी गई साथी ये भी उन्होंने कहा कि जैसे खराब दिन आए वैसे अच्छे दिन भी आएंगे यानि कि अपने अच्छे दिनों का इंतजार करते हुए एंटिगा में बैठे मेहुल चोकसी के ओर से किया जा रहा है फरजी बाड़ा धोखा धड़ी और हवाला के केस दर्ज है और खुद उनके ओर से कहा गया कि 16-17 एजनसिया जो है वो मेरे पीछे पड़ी वी है CBI, Income Tax, ED का शिकंजा मेहुल चोकसी के ओपर कसा हुआ है गीतांजली, जिली और नक्षत्र के मालिक है मेहुल चोकसी इस तरह की कई कमपनिया जिनका विदेशों में भी काफी बड़ा व्यापार और वो मेहुल चोकसी अब फूट फूट कर ABP News के कैमरे के सामने रोते हुए और ये कहते हुए कि दरसल मैं राजनीती का शिकार हुआ हूँ, मुझे फसाये गया है, मेरे कोई गलती नहीं है तो ये बड़ी बाते नेहा मेहुल चोकसी की ओर से आज की इस इंटर्वियू में कही गई है शुक्रिया आपका चित्रा और देखे मेहुल चोकसी जिनके सामने बोला, ABP News की investigative editor शीला रावल हमारे साथ मौझूद है सब के हाथ खाली, आपने एंटिगा में होटाले बाज मेहुल चोकसी को कैसे ढूंड निकाला? नेहा हमें जो शुरुआत में पता था, बस इतना पता था कि वो एंटिगा आइलेंड पे हैं और वहां से हमारी कोच शुरू हुई करीब 10-12 दिन हम जब तक वहां रहे, वहां कोई सुराग मिला और हम मेहुल चोकसी तक पहुँचे, उनकी पत्नी को भी मिले जो हमारी 2-3 मुलाकात हुई, उस लंबी मुलाकात में दो कदम वो चले, दो कदम हम चले और वो कैमरे पर आकर बोलने को अपना दावा, अपना सच बोलने को तयार हो गया और जो अपने सच की शीला वो बात कर रहे हैं, यह मेहुल चोकसी तो बिलकुल जिस तरह से बात कर रहा है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाली स्थिती है, मतलब 14,000 करोड का घुटाला करके देश शोड के भागो भी एजिंसिया पीछे भी लगे और फिर कहो कि मुझे तो बली का बकरा बनाए गया हर आरोपी अपने आपको निर्दोर समझता है और वो बात, वो दावा अपने लिए जाइज है अभी तक हमने जो सुना था कि जितनी हमारी जाच एजंसिया है, उन्होंने आरोप नामा बनाया, उनके आरोप हमने पेश किये ये पहली बार है कि मेहूल चौकसी अपने तरफ की बात कर रहा है और ये बात गौर करने वाली है कि आरोप प्रत्यारोप तो होते रहेंगे, जो सच है और जो मैंने जितनी बार में मेहूल चौकसी से मिली और उनकी पतनी से, उनके वकील से मैंने बात की और कुछ मुझे उन्होंने अपनी तरफ से एविडेंस दिये जैसे उन्होंने कहा कि मैंने जैसे उनको पता चला कि उनके यहां रेड पड़ी है तो पंजाब नेशल बैंक के एक अधिकारी है उनको उन्होंने लेटर लिखा कि यह क्या हो रहा है और मामला रिजॉल्व करते हैं तो अधिकारी का एक email मैंने पड़ा उसमें लिखा था कि भई अभी मामला बहुत आगे चला गया है अब settlement की कोई बात नहीं हो सकती बात दरसल यह है कि हीरा बजार में जो भी व्यपार होता है वो credit line पे होता है मेहुल चौकसी के दावे के अनुसार उनको भूगतना पड़ा पर नीरव मोदी पर तो मेहुल चौकसी कुछ बोलने को तयार ही नहीं देगा ज्यादतर सवालों को avoid करता रहा बिलकुल क्योंकि उनके उन्होंने मुझे बताया कि उनका बाप बेटे का संबंद रहा है नीरव मोदी की माता बहुत पहले चल बसी थी तो मेहुल मामा होते हुए उन्होंने तीनों बच्चों को पाला है तोनों ने कहा कि मैं उसके बारे में कुछ नहीं बोल सकता लेकिन एक बात मैं बताती हूँ कही न कही उनके परिवार जनों में ये कड़वाहट जरूर थी कि नीरव ने जिस तरह से काम किया उस तरह से काम नहीं करना चाहिए था जिससे इतना बड़ा खामी आजा मेहूल चौकसी को भुगतना पड़ा उसने अपनी बातों में भी आपको कनवे किया कि नीराव मोधी की वज़े से अपने भाजे की वज़े से आज मेहूल चौकसी स्थिती में फसा है बात यहाँ तक अटकती नहीं है अभी वज़ा कोई भी हो सत्य ये हैं कि F.I.R. धर जो चुकी थी उसके बाद में अभी चार्चित भी लग चुकी है मामला बहुत जल्द एंटिगा की कोट में पहुँच जाएगा सबसे बड़ी बात है कि भारत सरकार के लिए ये बिलकुल लोहे के चने चबाने वाली बात होगी कि ये जो जितने सारे आरोप है वो उनको किसी और देश की अदालत में प्रूव करने पड़ेंगे और अभी तक का हमारा अनुभाव है कि जब हम प्रत्यारपन की बात करते हैं तो हमें कभी भी कोई भी अपना आरोपी दुनिया से वापस अभी तक नहीं मिला शीला ऐसा क्या हुआ मेहुल चोकसी हमारे क्यामरे पर फूट फूट कर रोने लगा जैसा ट्राक रिकॉर्ड मेहुल चोकसी का रहा है ये नाटक तो नहीं था कहीं आपको क्या लगा बिल्कुल नाटक नहीं था एक बात समझने वाली है बीच साल पैने में उनके घर गई थी मैंने उनका आलिशान पैंट हाउस देखा है उसके बाद में चमचमाती एक से एक बड़िया गाड़ी है तो जो इतना बड़ा कारोबारी रहा हो और इर्दगेट सेलिबरिटी घुमती हो वैसा इनसान अब एक सामान्य जीवन एक आरोपी की तरह एक भागते हुए आरोपी की तरह बिता रहा हो तो ये अपने आप में धक्का लगने वाली सद्मा लगने वाली बात है और दूरी कुछ और बड़े राज खोलेगा और वताएगा कि वो क्यूं कह रहा है कि वो राजनितिक साज़श का शिकार हुआ है एबी प्रियूस पर आप बने रहे हैं देखते रहे हमारी ये बड़ी कवरेज वर्ल्ड एक्स्क्लूसिफ पहुत पहुत